हमें श्रृंगार ग्रंथ दिया है जागने के चरम लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए। यहाँ जितने सुंदर साथ बैठे हैं, मैं आपसे पूछूं कि आप चर्चा कैसे सुन रहे हैं, तो आप कहें, कहेंगे हम जागृत हैं तभी तो चर्चा सुन रहे हैं। आप शरीर नहीं है, इस समय आपका शरीर जागृत है, मन जागृत नहीं है। जानते हैं मन जागृत कब होता है? जब मन विषयों से हट जाए तब वो मन की जागृति है। प्रकाश हिंदुस्तानी में इंद्रावती जी जब अपने जीव के द्वारा मन को फटकारती है तो मन कहता है कि मैं क्या करूं। जब जीव ही नींद में था तो जीव का जैसा आदेश हो रहा था, मैं विवश था। अब देखिए मेरी शक्ति कितनी है, मैं आपको आपके प्रीतम से मिला देता हूं। तन की जागृति है जो हम क्रियाकलाप कर रहे हैं। जब हमारा तन सो जाता है, पूर्ण रूप से नहीं सोता, क्योंकि हृदय की धड़कन तो जब भी चल रही होती है, श्वास प्रश्वास की गति चल रही होती है, लेकिन शरीर की क्रियाएं बंद हो जाती है। जब प्रगाढ़ निद्रा होती है तो अंतःकरण कारण शरीर भी कार्य करना बंद कर देता है। सूक्ष्म शरीर थोड़ा थोड़ा कार्य रहता है ताकि यह शरीर जीवित रह सके। बुद्धि की जागृति क्या है? ज्ञान से बुद्धि जागृत होती है। बुद्धि ज्ञानेन शुद्ध्यत, ज्ञान का प्रकाश मिलता है तो बुद्धि जागृत होती है। वैराग्य कब होता है? ज्ञान तो सभी सुनते हैं। देखिए दो वैराग्य, एक सामान्य वैराग्य होता है, उससे भी पूर्व होता है एक स्मशान वैराग्य। जब घर में किसी की मृत्यु हो जाती है तो संसार से आसक्ति हट जाती है और व्यक्ति सोचता है कि हम, मैं आश्रम चला जाऊं। इसको कहते हैं स्मशान वैराग्य। ज्ञान नहीं होता, विवेक नहीं होता। प्रवचन सभी सुनते हैं, धर्म ग्रंथ सभी पढ़ते हैं, लेकिन विवेक किसी किसी को होता है। अब देखिए योग दर्शन में एक सूत्र में आया है शब्द विवेक ख्याति। जानते हैं विवेक ख्याति प्राप्त करने के लिए कितनी साधना कर, करनी पड़ती है? जिसको संप्रज्ञात समाधि की प्राप्ति नहीं हो वह विवेक ख्याति के स्तर तक नहीं पहुंच सकता। जो जिसने वितर्क, विचार, आनंद, अस्मिता चारों समाधियों को प्राप्त कर लिया है वह अधिकारी बनता है कि उसकी, उसकी विवेक ख्याति की प्राप्ति हो जाए।
धर्म ग्रंथों को पढ़कर, चर्चा सत्संग सुनकर कोई विरक्त हो जाता है तो उसको वैराग्यवान कहते हैं। लेकिन पर वैराग्य को प्राप्त करने के लिए संप्रज्ञात समाधि में प्रवेश, क्या संप्रज्ञात समाधि को पार करना आवश्यक है। जो आपको बुद्धि मिली है वो एक सामान्य बुद्धि है। जब तप, स्वाध्याय, ईश्वर प्रणिधान, भक्ति में अपने को लगाएँगे तो क्या होगा? बुद्धि का परिमार्जन होगा। रितंबरा तत्व प्रज्ञा, जब संप्रज्ञात समाधि, संप्रज्ञात समाधि का अर्थ होता है प्रकृति के अंतिम छोर तक पहुँच जाना, आत्मा का जीव चैतन्य अपने शुद्ध स्वरूप में स्थित हो जाए, वासनाओं से रहित हो जाए, तब उसके बाद संप्रज्ञात समाधि की स्थिति मानी जाती है। तब विवेक ख्याति की प्राप्ति होती है और रितंबरा प्रज्ञा की प्राप्ति होती है। रितंबरा प्रज्ञा क्या है? यथार्थ सत्य को ग्रहण करने वाली बुद्धि है। अब ये जीव जगह नहीं है। आत्मा और परात्मा की जागृति तो बहुत दूर की बात है। न जाने कितने जन्मों में ऋषियों ने साधनाएँ की केवल अपने जीव को जागृत करने के लिए। क्या कहते हैं? नचकेता से यमाचार्य, नचकेता उठो, जगो, उत्तिष्ठत, जागृत, प्राप्य वरानी बोधयत। उठना किसको कहते हैं? वाणी में कीर्तन में एक चौपाई आती है, सूता हुई सो जागियो, जागा बैठा हो। जो सो रहा है वह जनता की निद्रा में सो रहा है, वो उसको सोना छोड़ दे। सूता हुई सो जागिए, जग जाए, जगा हुआ उठकर बैठ जाए, बैठा खड़ा ठड़ा हुई हो, जो बैठा हुआ है वो खड़ा हो जाए। देखिए, हम सुंदर साथ इस जागने के ब्रह्मांड में रह रहे हैं। हमारी आत्मा न जाने कितने तनों पर 1638 में आने के बाद, श्यामा जी के साथ ही तो सभी आए हैं, लेकिन हमारी आत्मा ने न जाने कितने तनों को पकड़ा होगा। श्री देवचंद जी के साथ बिहारी जी रहते हैं, उनके सगे पुत्र हैं, इकलौते पुत्र, लेकिन बिहारी जी की आत्मा जागृत नहीं हो पाती है। हम सुंदर साथ एक या छह चौपाई का तारतम्य ले लेते हैं तो सोच लेते कि हमारी आत्मा जागृत होती है। आज चर्चा का विषय है कि हमें चितौनी क्यों करनी चाहिए। आप ये सागर ग्रंथ का दसवां प्रकरण है, श्री राज जी का तीसरा श्रृंगार। इसमें एक चौपाई आती है, वर्णन किया हक सूरत का, रूह देखा चाहे फिर फिर।
यही अर्श दिल रूह के बैठे सिंगार कर। आपको मैं अभी जागने के भिन्न भिन्न चरणों के बारे में बता रहा था। शरीर की जागृति से आप थोड़े से भिज्ञ हैं, जैसे कि अभी आप बैठे हुए हैं तो आपका स्थूल शरीर जागृत है, सूक्ष्म शरीर भी जागृत है, कारण शरीर भी जागृत है। जब आप सो जाएँगे तो स्थूल शरीर कुछ अंशों में, अधिक अंशों में जगह रहेगा, कुछ अंशों में सोया रहेगा। सूक्ष्म शरीर जब जागृत होगा तो थोड़ा थोड़ा तो स्वप्न देखने लगेंगे। प्रगाढ़ निद्रा में आपका कारण शरीर पूर्णतया सोया रहेगा तमोगुण की अधिकता के कारण। सूक्ष्म शरीर भी सोया रहेगा, स्थूल शरीर आपकी थोड़ा सा जगह रहेगा क्योंकि धड़कन चलनी आवश्यक है आपको जीवित रखने के लिए। अब कारण शरीर में देखिए, चित्त की जागृति का तात्पर्य क्या? चित्त जब आपका वासनाओं से रहित हो जाए, आपके चित्त में जन्म जन्मांतरों के सारे संस्कार दग्ध हो जाएँ, तो आपके चित्त की जागृति मानी जाएगी, इसके पूर्व नहीं। जब आपके चित्त में केवल प्रीतम का भाव बस जाए तब चित्त की जागृति है। मन जब जागृत हो जाएगा तो केवल प्रीतम की तरफ देखना चाहेगा, संसार की ख्वाहिश छोड़ देगा। बुद्धि जब जागृत हो जाएगी तो विवेक ख्याति की प्राप्ति होगी। ये बातें मैं केवल अपनी तरफ से नहीं कह रहा हूं, योग दर्शन और जो वाणी का सिद्धांत है, वेद का सिद्धांत है, उसके अनुसार कह रहा हूं। विवेक ख्याति, विवेक ख्याति प्राप्त होगी तो पर वैराग्य होगा, पर वैराग्य के बाद आपको निर्बीज समाधि की प्राप्ति होगी, तब आपका जन जीव जन जन्मांतरों के वासनाओं के दवानल से परे होकर जब तक प्रलय नहीं होता है तब तक इस संसार में भी रहते हुए अखंड सुख का भोक्ता करेगा और उसके पश्चात अखंड सुख का अधिकारी बनेगा। और जो संप्रज्ञात समाधि में रहते हैं वो प्रकृति मंडल में अव्याकृत के आनंद का प्रतिभास प्राप्त करके समझते हैं कि हमने ब्रह्मानंद प्राप्त कर लिया। जो निर्बीज समाधि की प्राप्ति कर लेते हैं, ब्रह्म साक्षात्कार कर लेते हैं, उनको यह सौभाग्य प्राप्त होता है कि वे अव्याकृत के सुख का रसपान कर लेते हैं। लेकिन आपको तो परम धाम का ज्ञान दिया गया है, आपको अव्याकृत सबले केवल का आनंद नहीं लेना है, आपको जागृत होना है। इसलिए सबसे पहली बात जो बताई गई है, आप देखेंगे पाठ तो आजकल बहुत होते हैं, घर पर सुंदर साथ भी वाणी का पाठ करता है, कई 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 हजार भी पाठ हमारे समाज में अब तक रखे जा चुके हैं। लेकिन एक चीज जो हमारे दिल में नहीं बस पाती है, वह जो आज की चौपाई में बोला है, यही अर्श दिल रूह के बैठे सिंगार कर।
मेरा प्राणेश्वर कहाँ बसता है? अर्श दिल रूह के, आत्मा के धाम हृदय में संपूर्ण श्रृंगार के साथ राज्य बैठे हैं। हमें क्या कहा जाता है? और वो सच कहा जाता है कि ये मूल मिलावा अपना नज़र दीजिए, पलक ने पीछे फेरिए जो इस कंगो पे जाती। यह क्या है? हकीकत में। मार्फत दृश्य क्या है? यही अर्श दिल रूह के बैठे श्रृंगार कर, ये श्रृंगार की वाणी है, ये सबसे अलग बोलेगी। आत्मा के धाम हृदय में अर्श दिल रूह के, मेरे आत्मा क्या है? ऊपर तले अर्श न कहिया, अर्श कहिया मोमिन कलो। लेकिन हमारे ऊपर जीव भाव इतना हावी रहता है कि जीव मन से बद गया है और मन अपने इंद्रियों के माध्यम से सारे संसार को देखता है। वह बुद्धि के द्वारा जीव विवेक ग्रहण करना चाहता है, लेकिन वो देखता है कि मैं झूठ बोलता हूँ, मैं पाप कर्म करता हूँ, मेरा दिल अर्श कैसे हो सकता है? जब इन सारी भ्रांतियों से हम परे होकर अपने आत्मस्वरूप का चिंतन करेंगे, तब इसको कहते हैं विवेक की प्राप्ति होना। कोई व्यक्ति बुद्धिमान हो सकता है, विद्वान हो सकता है, विवेकवान सभी नहीं हो सकते। विवेकवान कौन होगा? जिसकी बुद्धि यथार्थ सत्य का निर्णय करे और सत्य की सीढ़ियों पर चढ़ने का प्रयास करे, परम सत्य को पाना अपने जीवन का लक्ष्य बना ले, उसको कहते हैं विवेकवान। विद्वान गली गली में मिल जाएँगे, विवेकवान नहीं मिलेंगे। रावण बुद्धिमान था, विद्वान था, लेकिन विवेकवान नहीं था। दुर्योधन भी वेद का स्नातक था, लेकिन महामूर्ख कहा जाता है। कृष्ण ने कहा है कि मैं इस मूर्ख के कारण मैं महाभारत का के युद्ध में लाखों के सब देखना नहीं चाहता। भरी सभा के बीच में जब संधि दूत का प्रस्ताव लेकर के योगेश्वर श्री कृष्ण जाते हैं, तो भरी सभा में युद्ध दुर्योधन को उन्होंने मूर्ख तक कह दिया। क्यों? भले ही वो वेद का स्नातक था, लेकिन कृष्ण की दृष्टि में वो मूर्ख था। शकुनी भी पढ़ा लिखा था, शकुनी अनपढ़ नहीं था, लेकिन ये सारे अपराधी माने गए। इसलिए आत्मा और परमात्मा, परात्मा की जागृति से पहले देखिए, परात्मा की जागृति तो परम धाम में होगी। पौड़े भेले जागसी भेले खेल देखा सब एक। यहाँ हमें अपनी आत्मा को जागृत करना है और जीव को जागृत करना है। जीव की जागृति कैसे होगी? यही रास्ता तम का चढ़िया जहर उतारे, निर्विक काया करे, जाके जीव करारे। जीव की जागृति क्या है? माया का विष हमसे अलग हो जाए। माया का विष जब अलग हो जाए और हमारा शरीर क्या हो, निर्विष हो जाए। निर्विष होने का तात्पर्य क्या है? हमारे चित्त में, हमारे मन में, हमारी बुद्धि में माया की चाहत ना रह जाए, केवल एक चाहत रह जाए राज्य को पाने की, इसको कहते हैं जीव की जागृति। आत्मा की जागृति क्या है?
पूर्ण स्वरूप हक का आए बैठा महे दिल तो अंग सभी आत्म के उठ खड़े सभी। हमारी आत्मा के धाम हृदय में नख से सिख तक राज्य विराजमान हो जाए तो हमारी आत्मा पूर्ण रूप से जागृत है। अब इसके कई स्तर हैं। मैं एक बहुत बड़ी बात कहने जा रहा हूं सुंदर साथ जी, आप उसको गहराई से समझने का प्रयास करेंगे। केवल राज्य का दर्शन हो जाना जागनी नहीं है। देवचंद जी को तो बारात के पीछे पीछे जाते हुए दर्शन दे दिया, फिर भी वो सोए हुए हैं। चितवनी में भी देख लेते हैं बांके बिहारी, ये ब्रज बिहारी के रूप में उनको घुगनी का प्रसाद भी खिला दे, खिलाने का प्रयास करते हैं, तब भी जागृति नहीं। राज्य प्रत्यक्ष आकर के दर्शन देते हैं, श्याम जी के मंदिर में बहुत देर तक बातें भी करते हैं, उनके तन में बैठकर आड़िका लीला भी करते हैं। सब सुंदर साथ को पता चल जाता है कि इस तन में राज्य बैठे हुए हैं, फिर भी श्यामा जी की आत्मा की पूर्ण जागृति नहीं है। यो आवेश जाको मैं देखे पूरे सो जोग माया के नीत हो। एक बात और कहने जा रहा हूं। उसके पश्चात विक्रम संवत 1712 में वो तन ओझल हो जाता है, युगल स्वरूप श्री मीरा जी के धाम हृदय में बैठ जाते हैं। लेकिन आप जानते हैं क्या है? आप सोचेंगे कि जागनी शुरू हो गई, नहीं, अभी निद्रा है। इसका उत्तर आपको मारिफत सागर में मिलेगा। मारिफत सागर की टीका को गहराई से आप पढ़ेंगे तो मारिफत सागर की वाणी क्या कहती है? जब संपत 1735 होता है तब वहां से उजाला होता है। इसलिए खुलासा ग्रंथ जब अवतरित होता है तो क्या कहा है? श्री श्री किताब खुलासा वाणी फजर की, अब सूरज उगा है, इसके पहले निद्रा है। 1712 से लेकर 1735 तक अभी रात्रि चल रही है। जिस रात्रि में ब्रज की लीला हुई है, मेरे शब्द कुछ कठोर हो सकते हैं समाज के लिए, लेकिन मैं क्षमा चाहूंगा, मैं वही कहूंगा जो वाणी कहती है। जिस रात्रि में ब्रज की लीला हुई है, जिस रात्रि में रास की लीला हुई है, उसी रात्रि में जागनी लीला के 1638 से 1735 तक का समय बीत जाता है। कड़वा सच है, सबको स्वीकार करना पड़ेगा। यदि हम वाणी को मानते हैं तो रास से लेकर कलश की वाणी उतर जाती है, कलश गुजराती तक की। 1735 का जब समय आता है तो प्रकाश हिंदुस्तानी उतरती है, कलश हिंदुस्तानी उतरती है, उसके ऊपर सनंद की वाणी अवतरित हो जाती है। अब पांचों शक्तियों के साथ महामती जी की शोभा हो जाती है। सूरज उग आया होता है, लालिमा फैल गई होती है, अब फजर हो गया होता है, सवेरा हो गया है। अब सबको विश्वास हो गया है कि यही है अक्षरातीत हैं, यही है धनधाम।
अब जानते हैं, श्री जी के साथ सब सुंदर साथ रह रहे हैं, लेकिन कितना आवरण पड़ा हुआ है। किसी को कुछ आभास होता है, माया का पर्दा ढक दिया, माया का पर्दा उनके ईमान पर भारी पड़ जाता है। श्री जी गोवर्धन भाई को और लालदास जी को भेजते हैं कि जाकर के मुल्ला से पूछा हो कि क्या लिखा है कुरान में। जिसने कही, जिससे कही, वो भेज रहा है कि जाओ पूछो कुरान में क्या लिखा है। क्यों? क्योंकि सब पर पर्दा डालना है। पढ़िया नहीं फारसी, ना कुछ अरब, सुनने न कान कुरान को और खोलत मैंने सब। देखिए, एक बहुत बड़ी विचित्र लीला होती है। मैं आपको रामायण का एक दृष्टांत देता हूँ। आज मुझे समय है तो मैं ये बातें खोल दूं। राम पर ऐसा नागास्त्र छोड़ा है मेघनाथ ने, राम लक्ष्मण दोनों मूर्छित होकर पड़े हैं और उसके प्रभाव से उनके सारे अंग जकड़ गए हैं, बेसुध हैं। उस अस्त्र को काटने की शक्ति केवल गरुड़ में है। गरुड़ जी आते हैं, उस अस्त्र के प्रभाव को समाप्त कर देते हैं, लेकिन उनके मन में संशय आ जाता है कि यदि मेरे आराध्य विष्णु भगवान के ये अवतार हैं तो मुझे इनकी प्राण रक्षा करनी पड़ रही। उनके ऊपर एक भ्रम पैदा होता है। वैसे ही सुंदर साथ में भी भ्रम पैदा होता है। श्री जी जब हमें भेज रहे हैं कि कुरान में क्या लिखा है, तो इसका तात्पर्य यह है कि इनमें पूर्ण ब्रह्म का स्वरूप नहीं होगा। अभी ये भ्रम चल रहा है उदयपुर तक, जब तक श्री जी पन्ना में नहीं पहुंचेंगे, खिलवत परिक्रमा सागर श्रृंगार की वाणी नहीं उतरेगी, तब तक किसी के ऊपर से भ्रम पूरा नहीं जाएगा, चाहे लालदास जी क्यों ना हो। लालदास जी के अंदर अटूट ईमान है, लेकिन अभी निद्रा चल रही है। ब्रज में क्या था? अक्षर की आत्मा है, राज्य का आवेश है, लीला चल रही है। पूरी नींद को जो सुपन कालमाया नाम धरे तीन। जब पूर्ण पहचान नहीं है तो क्या कहा जाएगा? पूरी निद्रा है। रास में चले गए हैं। रास में कछुक नींद कछु जागृत भय। निद्रा यह है कि घर का पता नहीं है। जागृति इसलिए है कि प्रीतम से संबंध का पता चल गया, ये हमारे आराध्य हैं, मेरे प्राणेश्वर है, मेरे प्राण जीवन है। लेकिन वहदत की सुध नहीं, खिलवत की सुध नहीं, केसर भाई इंद्रावती के बीच में झगड़ा लग जाता है। मूल संबंध की सुध नहीं, तभी सभी सखियां कहती हैं हमने आपको एक एक कुंज निकुंज में खोजा, एक एक वृक्ष की ओट में खोजा, लेकिन आप दिखाई नहीं दिए। संबंध का पता नहीं है, एकत्व का पता नहीं है। इसलिए क्या कहेंगे? ब्रज में भी प्रेम की लीला चल रही है, रास में भी चल रही है, लेकिन आधी नींद आधी जागृति का। हम सुंदर साथ तारतम्य ले लेते हैं, क्या शोर मचाते हैं? देखो हम जग गए हैं। वाणी पढ़ने लगते, कहते हैं कि अब हमारी आत्मा की जागनी हो गई है। देखिए, जैसे व्यष्टि रूप में देवचंद जी के साथ लीला होती है, समष्टि रूप में आपके साथ लीला हो रही है। जो देवचंद जी को राज्य दर्शन देकर अपनी पहचान देते हैं, उनके धाम हृदय में बैठ जाते हैं। हमारे लिए वैसा पहला दिन होता है जब तारतम की एक या छह चौपाइयों को हम सुनते हैं, वाणी पढ़ने लगते हैं। तो क्या हमारी आत्मा जागृत हो गई? नहीं। जो किरंतन में कहा है, जो सो रहा है वो जग जाए, जगा हुआ उठकर बैठ जाए, बैठा हुआ खड़ा हो जाए, और जो खड़ा हो जाए वह मेरी तरफ़ आने के लिए दौड़ लगाए। इसलिए खुलासा में एक चौपाई आते, यारो बुलावे मोहम्मद, करो सिजदा हजूर अर्स्तन। प्रीतम अक्षरातीत आपको बुला रहे हैं महामती जी के धाम हृदय में विराजमान होकर, करो सिजदा हजूर अर्स्तन। इनको प्रत्यक्ष अक्षरातीत का स्वरूप मानकर उनके हृदय में विराजमान अपने आराध्य युगल स्वरूप को सिजदा करो, प्रणाम करो। लेकिन आप जागने के ब्रह्मांड में देख रहे हैं कैसी लीला हो रही है। जिसके हृदय में बैठकर उन्होंने परम धाम की ये वाणी दी है, सबको जगाने के लिए उनको तो संत कहा जा रहा है। बहुत होते आए तो राष्ट्रीय संत कह देते हैं, अंतर्राष्ट्रीय संत हम उनको नहीं कहते। अंतर्राष्ट्रीय संत का की शोभा तो हम स्वयं ले लेते हैं। उस समय तो अंग्रेजी का प्रचलन नहीं था, तो ये भी कह देते हैं कि प्राणनाथ जी को अंग्रेजी नहीं आती, हमारे महाराज जी तो अंग्रेजी बहुत अच्छी बोल लेते हैं। आप यह सोचिए, सपने के ब्रह्मांड की झूठी भाषाएँ बोलकर प्राणनाथ जी को छोटा करने का प्रयास किया जाता है। मैं चितवनी के ऊपर चलूँगा, देखिए जागनी का अर्थ क्या है। आपकी आँखों पर पट्टी बाँध दिया जाए तो आप मुझे नहीं देख पाएँगे, आप यहाँ रहेंगे। जागनी में का तात्पर्य है कि सब कुछ जग जाए। आत्म की जागृति मैंने बता दी, मैंने तन से लेकर मन चित्त बुद्धि अहंकार तक की जागनी, अहमेव जाग्या धाम का, इसकी चर्चा इसी विषय पर हुई है संभवतः सौ दिनों की यात्रा में। अहम का जागृत होने का तात्पर्य परम धाम का अहं जागृत हो जाना। अहंकार जिस दिन जागृत हो जाएगा, हमें स्वत्व का अहंकार, मैं कौन हूँ, ये हमें बोध नहीं होता है। परम धाम का अहंकार जागृत होना तो दूर की बात है, हम तो अपने जीव के अहं को भी जागृत नहीं कर पा रहे हैं। जिस दिन जीव का अहं जागृत हो जाएगा वो क्या कहेगा? शुद्धो अस्मि, बुद्धो अस्मि, निरंजनो अस्मि, संसार माया परिवर्जितो अस्मि। ये अवयव जो दिख रहे हैं ये तो अस्थि मांस के पिंड के अवयव हैं, मेरे अवयव नहीं है। नयनम छंदंति शास्त्राणि नयनम तात पावका।
जो मेरा स्वरूप है, उसको कोई शस्त्र काट ही नहीं सकता। मैं अवयव से रहित हूँ, मैं शुद्ध हूँ, बुद्ध हूँ। यह है जीव के अहं का जागृत होना। आत्मा के अहं का जागृत होने का तात्पर्य क्या है? अंतस्करण आत्म के जब ये रहियो समाए, तब आत्म परात्म के रहे न कुछ अंतराय। मैं कौन हूँ? मैं परात्म स्वरूपा हूँ। मैं इस खेल को देखने के लिए आई हूँ। यह है आत्मभाव का जागृत होना। लेकिन जब तक हम संसार की तरफ़ देख रहे हैं, यह संसार हमें आकर्षित कर रहा है। सुंदर साथ में एक बात बहुत घर कर जाती है कि क्या ज़रूरत है हम चित्त नहीं करें, क्योंकि इस प्रकरण में चौपाई आती है, श्रृंगार किया सब दुल्हे, वस्त्र और बुखन, अब बखत हुआ देखन का, देखो खोल रूह के नयन अंदर, देखो रूह के नयनन। हमारा अर्श कहाँ है? हमारा दिल। तभी तो कह दिया यही अर्श दिल रूह के बैठे श्रृंगार कर। हमारा प्रीतम कहाँ बैठा है? हमारी आत्मा के धाम हृदय में। कैसे बैठा है? श्रृंगार किया सब दुल्हे बस्तर और बुकन संपूर्ण शोभा के साथ विराजमान है। अब बखत हुआ देखन का, देखो रूह के नैनन। एक एक शब्दों पर हमें ध्यान देना होना चाहिए। देखो रूह के नैनन, आत्मा के नेत्रों से देखिए। जब आप वाणी के, वाणी का चिंतन करते हैं, सागर श्रृंगार पढ़ते हैं तो राज्य को कैसे देखते हैं? ज्ञान के नेत्रों से देखते हैं, बुद्धि के नेत्रों से देखते हैं, मन के नेत्रों से, अंतःकरण के नेत्रों से आप राज्य को देखते हैं तो कहते हैं कि हमें अनुभव हो रहा है। इसको कहते हैं भावलीनता, भावों में डूब जाना। सुंदर साथ इसी को सब कुछ मान लेता है। ये एक कदम है, लेकिन सब कुछ नहीं है। विशेषकर बहनें एक बहाना बना लेती है कि मैं तो 24 घंटा राज्य में ही रहती हूँ, उठते बैठते सोते जागते भोजन बनाते समय सब कुछ मैं राज्य का ध्यान करती हूँ, तो हमें क्या जरूरत है बैठ कर करने की। जब श्यामा जी पर भी ये नियम लागू होता है कि उनको घुगनी का प्रसाद खाते समय जरा सा भाव में ज, जमीन पर हाथ टकरा जाता है, सुरता टूट जाती है, दर्शन बंद होता है, तो आपकी आत्मा श्यामा जी से बड़ी शोभा वाली तो नहीं है, आपको छूट नहीं मिल सकती। यदि आप भावलीनता को ही सब कुछ मान लेते हैं तो इससे नुकसान आपका होना है। पहले राजी ने ही सब कह दिया, अब बखत हुआ देखन का, देखो रूह के नैनन। आत्मा के चक्ष यदि आपके जागृत नहीं हुए, आत्मा के चक्ष खुले नहीं, तो आप राज्य का दीदार नहीं कर सकते। श्यामा जी की आत्मा ने दर्शन किया है, राजी उनके अंदर बैठकर परम धाम की वाणी कह रहे हैं, फिर भी जागनी नहीं है।
हम सोचते हैं कि हम केवल शरीयत तरीकत की औपचारिकताओं को पूरी कर लेंगे तो हमारी आत्मा जागृत होगी। मैं एक सरल दृष्टांत से समझा देता हूँ कि चितवनी की महत्ता क्यों है। चितवनी पर तो चर्चा हमेशा होती है। राज्य की कृपा से बहुत गहराई तक उसमें सुंदर साथ को डुबो दिया जाता है। लेकिन मैं एक बहुत सरल तरीके से आपको बता देता हूँ चितवनी की महत्ता क्या है। जिसे देखिए, आपको जो पसंद हो, सबसे स्वादिष्ट मिठाई जो इस दुनिया की हो या सबसे स्वादिष्ट फल। गुजरात के सुंदर साथ बैठे हैं, गुजरात का केसर आम बहुत स्वादिष्ट होता है। मैं उसी का दृष्टांत देता हूँ। एक अलमारी है, सेफ, उसमें एक दर्जन केसर के आम रख दिए गए हैं, बंद कर दिया है, ताला बंद है, चाबी फेंक दी गई है, आपको चाबी नहीं मिल सकती। आपको एक कागज पर लिख दिया गया है, यह केसर का आम बहुत स्वादिष्ट है, बहुत स्वास्थ्यवर्धक है, बहुत सुगंधी वाला है। आप उसको लेकर पढ़ रहे हैं सवेरे उठकर, यह केसर का आम बहुत स्वादिष्ट है, बहुत स्वास्थ्यवर्धक है। देखने की इजाजत आपको नहीं है क्योंकि दिखाई नहीं दे रहा है, कागज पर लिख करके बताया गया है। एक और स्थिति आती है, अब जो अलमारी का सेफ जो है शीशे का कर दिया गया है, पर जो बाहर से ढका होता है, आप देख रहे हैं, ये तो पता है ये शीशे के अंदर इस खाने में रखा है, लेकिन अभी आम जो है ऐसे पैकिंग किया हुआ है जैसा का तैसा रखा है, आम दिख नहीं रहा है। जिस खाने में, अलमारी के जिस खाने में रखा हुआ है वो खाना दिख रहा है। ये है तरीका। शरीयत क्या हो गई? आप प्रतिदिन पाठ जो कर रहे हैं, आम स्वादिष्ट होता है, आम स्वादिष्ट होता है, तरीकत में भी आप वही पाठ कर रहे हैं, बस ये है कि आप आंखों से देख रहे हैं कि यदि इसका ताला खुल जाए तो इस खाने में वो आम मिलेगा। जैसे आमतौर पर सुंदर साहब को जब समझाया जाता है तो कहते हैं कि क्या करते हैं, आखिर हम राज्य का ही तो नाम ले रहे हैं। अरे भाई, जो पढ़ रहा है कि केसर आम बहुत सुंदर है, बहुत स्वादिष्ट है, बहुत स्वास्थ्यवर्धक है, वो इमली की बात नहीं कर रहा है, वो भी आम की ही बात कर रहा है, लेकिन उसको देखने का अधिकार नहीं है, खोलने का अधिकार नहीं, क्योंकि चाबी कहीं और है। तरीकत में क्या है? तरीकत में सेफ में अब जो बाहर का ढक्कन है वो शीशे लगे हैं, देख तो रहा है किस खाने में है, लेकिन खाने का अधिकार अभी नहीं मिला है। संतुष्टि बढ़ गई है कि लगता है अब मिल जाएगा।
हकीकत में क्या है? ताला भी खोल दिया गया है, आपके हाथों में दे भी दिया गया है और आप खाने के लिए अपने मुँह की तरफ़ बढ़ा चुके हैं। हकीकत को पार करने के बाद मारिफत में क्या है? पूरा आम खाने के बाद जब आनंद मग्न हो जाते हैं, वो है मारिफत की अवस्था। चयन करना आपका काम है। आप केवल आम के बारे में व्याख्यान पढ़ना चाहते हैं या शीशे के सेप में दे करके खुश होना चाहते हैं या प्रत्यक्ष खाना चाहते हैं, ये है शरीयत, तरीकत, हकीकत और मार्फत। एक बहुत महत्वपूर्ण चौपाई है, इश्क बंदगी अल्लाह की होत है हजूर, फ़र्ज़ बंदगी ना सूती बीच, फ़र्ज़ बंदगी ना सूती बीच लिखी हक से दूर। इश्क बंदगी प्रेमयी अनन्य प्रेम लक्षणा भक्ति, जिसमें केवल प्रेम ही प्रेम हो। प्रेम कब होगा? जब पिंड और ब्रह्मांड से परे हो जाएँगे तब प्रेम की उत्पत्ति होती है। जब उस प्रेम के भाव में, परात्म के भावों में आत्मा अपना श्रृंगार सजकर अपनी आत्मा के धाम हृदय में अपने प्राणेश्वर को देखती है, तब वहाँ से प्रेम शुरू होता है और उसी में राज्य का दीदार होता है। आप कितने भी परिक्रमा कर लीजिए, कितनी भी पाठ कर लीजिए, पूजा भी कर लीजिए, मैं किसी की भावनाओं को हाथ नहीं कर रहा हूँ। जिसको जो करना वो करे, मुझे क्या पड़ी है। लेकिन ये सच है। स्वयं लालदास जी की लेखनी कहती है कि अग्यारह जोलो रही तोलो बहुत चाह धरे, फिर ठंडे पड़ते गए लाल कहे अंग टरे। अग्यारह जोलो रही सत्रह सौ पैंतीस में ग्यारहवीं सदी पूरी हो जाती है सत्रह सौ पैंतालीस में, लेकिन लीला चलती है सत्रह सौ इक्यावन तक। कथन क्या है? जब तक श्री जी के तन से बाह्य रूप में लीला चल रही है, उसी का भाव है ग्यारहवीं सदी। सब सुंदर साथ किसी में जुड़ा हुआ है? चर्चा चितवनी के सिवा कुछ नहीं होता। अग्यारी जोलो रही तोलो बहुत चाह धरे, फिर ठंडे पड़ते गए लाल कहे अंग ठरे। लाल दास जी की आँखें देख रही हैं कि जब तक श्री जी के तन से चर्चा हो रही थी, सुंदर साथ दोनों समय चितवनी करता था। प्रातःकाल छह बजे की दिनचर्या ही चितवनी से प्रारंभ होती है और रात्रि को भी, शाम को भी साढ़े चार बजे चितवनी करवाई ही जाती है। लेकिन लालदास जी देखते हैं कि अब श्री जी की लीला का अंतर्धान हो चुका है तो सुंदर साहब दिन पर दिन ठंडा पड़ता जा रहा है, चितवनी में किसी के लिए जोश नहीं रह गया। लाल कहे अंग ठरे, जिस समय ये पंक्ति लिखी जा रही थी, अंग ठरना किसको कहते हैं? जैसे अभी उत्तर भारत में जब शीतलहरी का समय होता है तो अंग शरीर ठिठुर जाता है। ठरने का तात्पर्य इतनी ठंडी हवा के झोंके पड़ते हैं कि शरीर सुन्न हो जाता है।
लालदास जी कहते हैं कि अब तो किसी के हृदय में चितवनी के लिए भाव ही नहीं रहा। जिस लालदास जी को कहा जाता है कि ये श्री जी की छाया की तरह रहते थे, उन्हीं लालदास जी ने अपनी आँखों से देखा कि जब जीव सृष्टि का राज्य हुआ तो उसने चितवनी पर विराम लगा दिया। और जीव सृष्टि डंडे उठाकर कहती है कि यदि तुमने हमारी शरीयत की शर्तों को पूरा नहीं किया तो हम तुम्हें अपने मंदिर में नहीं ठहरने देंगे, आश्रम में नहीं ठहरने देंगे और तुम्हें समाज से भी बहिष्कृत कर देंगे। लेकिन उस बेचारी जीव सृष्टि को ये पता ही नहीं है कि जागनी किसको कहते हैं। योगेश्वर श्री कृष्ण को गीता में कहना पड़ा, या निशा सर्वभूतानाम तस्याम जागृति सन्मी, यस्याम जागृति भूतानि सा निशा पसतो मने। आखिर योगेश्वर श्री कृष्ण के समय भी तो न जाने कितने बड़े बड़े ऋषि मुनि योगी यति होंगे, लेकिन श्री कृष्ण कह रहे हैं कि सारा संसार अज्ञान की निशा में सोया हुआ है। हम सुंदर साथ की चालीस लाख की संख्या है, लेकिन क्या हम कह सकते हैं कि चालीस लाख में चालीस भी पूर्ण रूप से जागृत हैं? जो जागृत होगा वो तो परमहंस अवस्था को प्राप्त करेगा। देवीचंद जी को बारात के पीछे चलते समय दर्शन होता है, चितवनी में दर्शन होता है। छब्बीस वर्ष की अवस्था में, उसके पश्चात चालीस वर्ष की अवस्था में प्रत्यक्ष आँखों से दिखाई, आँखों से राज्य का दर्शन होता है। फिर भी कहा जा रहा है कि नहीं, अब ये जागृति अवस्था नहीं है। जिस तन को अक्षरातीत अपना पहला तन मानते हैं कि इस तन में मैं लीला कर रहा हूँ, उस तन को भी अभी जागृत की शोभा नहीं मिली है। तो हम सुंदर साथ यदि केवल तारतम लेकर ख्याली पुलाव पकाने लगते हैं, दीवा स्वप्न देख लेते हैं कि हम जागृत हो गए हैं, तो हम हम अपने को धोखे में रख रहे हैं। आत्मा की जागृति का तात्पर्य क्या है? राज्य का एक एक अंग हमारी आत्मा के धाम हृदय में आत्मा के सिंहासन पर विराजमान हो जाए। तभी तो कहा है, सबके लिए आह्वान है। महामती जी ने जो कहा कि अर्ज़ तुम्हारा मेरा दिल है, आए करो आराम, सेज बिछाई रुच रुच के यही तुम्हारा विश्राम। आपको भी यह कहने का अधिकार है कि अर्ज़ तुम्हारा मेरा दिल है, आए करो आराम। आप सोचते हैं कि आपको पर, पता नहीं परम धाम की ब्रह्मसृष्टि आपकी है या नहीं है, तो दावा तो लीजिए, आप अपना समर्पण तो दीजिए। यदि आप कोरे से कोरे जीव भी हैं और आपने अपना जीव का हृदय राज्य को समर्पण समर्पित कर दिया। एक न्याय दर्शन में एक बहुत अच्छा सूत्र आता है, हस्त आमलकवत, हाथ पर जैसे आंवला रखा जाता है, हाथ पर आंवला रखकर जैसे किसी को दिया जाता है वैसा ही अपना दिल निकालकर राज्य को दे दीजिए। राज्य आपसे चार चार लाख के बागे नहीं मांग रहे हैं। वो नहीं कहते हैं कि सोने की ईंटों से मुझे मेरा मंदिर बना दो, नहीं कहते हैं हीरे मोतियों से सजा दो। वो तो आपका दिल लेना चाहते हैं। आप सब कुछ देने को तैयार हैं, दिल नहीं दे सकते। आपने दिल किसको दिया है? या तो संसार के सुखों को दिया है, या पति को दिया है, पत्नी को दिया है, बच्चों को दिया है, संसार के संबंधियों को दिया है, राज्य को नहीं दिया है। जिस दिन जो अपना दिल राज्य को दे देगा, राज्य की भी शक्ति नहीं है कि उसकी आत्मा के धाम हृदय में अपना श्रृंगार सच कर अपना स्वरूप नहीं दिखाए। लेकिन ये तो परीक्षा की घड़ी चल रही है। मैं वही बात कह रहा था कि दस वर्ष ब्रह्मसृष्टि के जागने के होते हैं 1735 से 1745 तक। दूसरी तरफ़ हम कह सकते हैं 1740 से इक्यावन तक मान लीजिए, क्योंकि 1740 में बीतेगा उनतालीसा, दगेगा चालीसा, श्री जी पन्ना जी पधारते हैं, खिलवत परिक्रमा सागर श्रृंगार की वाणी अवतरित होती है। और दस वर्षों में ब्रह्मसृष्टियों ने यहीं बैठे बैठे साक्षात युगल स्वरूप को देखा, परम धाम के पच्चीस पक्षों को देखा। तो इसको क्या कहते हैं? ब्रह्मसृष्टियों की जागरी। अब उसके पश्चात ईश्वरी सृष्टि का राज्य आता है। तीसरे सृष्टि सौ वर्षे प्रेमे पीवेगा शब्दों का सार। 1745 से 1845 तक जो 100 वर्ष हैं, इसमें प्रारंभ के 30 वर्ष ईश्वरी सृष्टि के जागने के और उसके पश्चात जो 70 साल जो समय आता है, अजाजीले बिरहा आग जल, पीछे असरा फीले किए निर्मल। जो जीव सृष्टि हो गई बड़े बड़े पदों पर विराजमान हो गई, उसने वाणी का चिंतन भी रुकवा दिया। देखिए, ब्रह्म सृष्टि किसको लेकर चलेगी? इश्क और ईमान को लेकर। ईमान कहाँ से आएगा? इल्म से आएगा। आप दस वर्ष की लीला में देखेंगे क्या होता रहा है। प्रातः चर्चा, रात, प्रातः नौ बजे से बारह बजे तक चर्चा होती है। रात्रि को भी नौ से बारह बजे तक चर्चा होती है। छह घंटा चर्चा होती है, दो बार चितवनी कराई जाती है। सुंदर साथ वाणी चर्चा चितवनी के सिवा कुछ नहीं जानता। जब ईश्वरी शिष्ट का राज्य होता है तो चितवनी बंद, थोड़ी नाम मात्र को आँखें मूंद लेते हैं, चर्चनी का प्रगा, क्योंकि ज्ञान प्रबल हो गया, प्रेम हट जाता है, बंदगी शुरू हो जाती है, भक्ति शुरू हो जाती है और ज्ञान की महत्ता बढ़ जाती है। जीव सृष्टि का राज्य जब होता है तो केवल शरीयत, चित, जो ज्ञान था ईश्वरी सृष्टि का वो भी हट जाता है। न इश्क है, न ईमान है, न इल्म है, केवल आज की भाषा में कहें तो दबंगई रह जाती है। ये हमें अपने जीवन में घटाना है कि जिस दिन जैसे श्री देवचंद जी को राज्य के चरण कमल मिलते हैं, हमको भी एक प्रकार से तारतम्य जब मिलता है तो वही स्थिति है। जब हम वाणी का चिंतन करने लगते हैं तो क्या है? जग गए, सूता हो सो जागियो, जागा बैठा हुआ। जब वाणी का चिंतन करने लगते हैं तो खड़े हो जाएँ। किसके लिए? अब प्रीतम को पाना ही है। एक चीज याद रख लीजिए, एक मंत्र याद कर लीजिए, क्यों रहे दीदार बिन प्राण।
शरीर के छूटने से पहले राज्य को अवश्य पाना है। और राज्य कहाँ बैठे हैं? देखिए, एक चीज़ समझ लीजिए। आप सोने की ईंटों से कहीं भी मंदिर बना लीजिए, लेकिन उसकी महत्ता गुम्मट जी के बराबर नहीं हो सकती। गुम्मट जी भले ही पत्थरों से बनाए तो क्या? उसके अंदर महामती जी साक्षात विराजमान है। महामती जी के धाम हृदय में कौन बैठा है? युगल स्वरूप। आपकी आत्मा में भी युगल स्वरूप बैठे हैं, लेकिन महामती जी को शोभा दे रखी है कि नाम श्रृंगार शोभा सारी भेग तुम्हारे लिए। परम धाम में जो इंद्रावती की आत्मा है, आपकी आत्मा भी उनके बराबर है। लेकिन इस माया के खेल में यह शोभा केवल महामती जी को है, वह शोभा किसी अन्य को नहीं मिल सकती। कोई सतगुरु कहला सकता है, परमहंस कहला सकता है, लेकिन राज्य नहीं कहला सकता। यह शोभा केवल महामती जी को मिली है, इसलिए महामती जी जहाँ कतन जहाँ भी विराजमान है, उसकी विलक्षण शोभा है। तो मैं जो कह रहा था, वह तो हकीकत के रूप में है, मारिफत के रूप में आपकी भी तो आत्मा है और आपकी आत्मा के दिल में वही राज़ी है। इसलिए हर सुंदर साथ को यह भाव रखना होगा, मेरी भी आत्मा के दिल में राज़ी है मार्फत की दृष्टि से। इसको हकीकत में, हकीकत का तात्पर्य क्या है? यथार्थ में मैं क्रियान्वित करके ही रहूँगा। जैसे बर्फ़ है, बर्फ़ में तो छुएँगे तो ठंडक लगेगी। बर्फ़ में क्या है? कारण रूप से अग्नि है, सूक्ष्म रूप से शीतलता है। तो कहेंगे कि ये तो बर्फ़ छूने पर ठंडक लगती है। नहीं, ठंडक तो लगती है, लेकिन उस सूक्ष्मता के, के को भी पार करके जब कारण में प्रवेश करेंगे तो बर्फ़ में तो अग्नि तत्व विराजमान है। उसी बर्फ़ को पिघलाइए, जल तत्व बनेगा, उसी जल तत्व से विद्युत बनाइए तो अग्नि तत्व प्रकट हो जाएगा। उसी तरह से आपकी आत्मा जीव पर बैठकर जीव भाव को प्राप्त हो गई है और आपका मन इंद्रियों के माध्यम से जीव को शरीर भाव में ला दे रहा है। जैसे आपको गर्मी लग रही है तो क्या कहेंगे? मेरे शरीर को गर्मी लग रही है। कोई अपमान करता है तो दुख होता है तो क्या कहते हैं कि मैं दुखी हूँ, मैं दुखी हूँ, मैं सुखी हूँ। ये कौन बोल रहा है? शरीर को सुख और दुख होता है, अंतःकरण को उसकी अनुभूति होती है, जीव शुद्ध स्वरूप में दृष्टा होकर के देखता है। जैसे आत्मा जीव पर बैठकर खेल को देख रही है, वैसे ही जीव अंतःकरण पर बैठकर खेल को देख रहा है। लेकिन जीव जब शरीर भाव को प्राप्त हो जाएगा और आत्मा जीव भाव को प्राप्त हो जाएगी तो दोनों के लिए बंधन का कारण होता है। तारतम्य ज्ञान का प्रकाश मिल जाता है तो दोनों के लिए सावचेती कर दी जाती है, जीव के भी और आत्मा को भी। अभी जिस चौपाई की जो चर्चा करनी है, अब उसके लिए समय थोड़ा रह गया मैं सब अंग देखो फेर के, सब अंग देखो फेर के और देखो सब श्रृंगार। जागनी किसको कहते हैं?
सब अंग देखो फेर के और देखो सब श्रृंगार। अब मैं राज्य के एक एक अंग को देखूँ, उनके श्रृंगार को देखूँ। क्यों? इसके, इसको ही तो कहते हैं जागनी। मैंने आपको एक लौकिक दृष्टांत दिया था कि सेफ के अंदर केसर के आम को रख देने से क्या परिणाम होता है। एक में आप केवल पढ़ रहे हैं प्रतिदिन, क्योंकि आपकी वो दिनचर्या है, आपको करना है। सवेरे उठेंगे, पाठ कर लिया, जो भी है। मैं समाज को कभी रोक नहीं रहा हूँ, क्योंकि हर कोई कह देता है कि ये भी तो राज्य की बंदगी बंदगी है, लेकिन जागनी के चरम लक्ष्य तक नहीं पहुंचाएगी। जैसे आप लाउड स्पीकर लगाकर भी कहेंगे, केसर का आम बहुत मीठा होता है, बहुत स्वादिष्ट पड़ता है, पड़ोस वाले सब सुन लेंगे कि इस घर में केसर आम की बहुत महिमा गाई जा रही है, खाने को तो मिला नहीं। आप तरीकत में भी प्रवेश करेंगे तो खाने को नहीं मिलेगा, हकीकत में मिलेगा, मारिफत में आपका चरम है जिसके लिए खेल बनाया गया है। तो सबके लिए सुनहला अवसर है, कौन निद्रा को छोड़ता है, खड़ा हो जाता है। जो इश्क ले मिलसी सो लेसी सुख अपार। जो राज़ी का प्रेम लेकर धनी से मिलन करेगी वो इतनी धन धन होगी और उतनी धन धन होगी। आप सोचिए, आज तो हम सुंदर साथ पंखे के नीचे बैठे रहते हैं, फ्लाइट से आ जाते हैं, कारों में आते हैं, वातानुकूलित ट्रेनों में आते हैं, न हमें गर्मी लगनी है न ठंडक लगनी है। उस समय का जीवन कितना कठिन होगा जब पांच हजार सुंदर साथ घर द्वार छोड़कर भूख प्यास सहकर स्वयं जिस तन में अक्षरातीत बैठे हैं वह तन भी मंदसौर में जाता है तो आठ महीने भिक्षा में मिले हुए अन्न को ग्रहण करता है। उस तन से जो वाणी उतरती है, हमारा कर्तव्य क्या होता है? वो विधा जो यहीं बैठे बैठे अक्षरातीत का दर्शन कराए, उस विधा को हमने भुला दिया, हमारे समाज ने भुला दिया। आज स्थिति क्या है? पुराण संहिता के अंदर भगवान शिव कहते हैं कि व्यास जी, परम धाम का वर्णन करना तो दूर, परम धाम के एक पत्ते का वर्णन भी मैं करोड़ों कल्पों में नहीं कर सकता हूं। आप देखिए, संसार की भक्ति की कहा कि हम नकल जो करते हैं, यही हमारे ऊपर सबसे बड़ी हंसी हो रही है। पुराण संहिता में जानते हैं क्या लिखा है? सात करोड़ गायत्री मंत्र के जप से जितना पुण्य होता है, उतना पुण्य एक जीव को किसी ब्रह्मात्मा से सत्संग बात करने पर मिल सकता है। संपूर्ण तीर्थों में स्नान करने से जो पुण्य मिलता है, वह पुण्य केवल एक ब्रह्मसृष्टि के ब्रह्मात्मा के दर्शन मात्र से मिल जाए। लेकिन जब आपकी इतनी शोभा पुराण संहिता गा रही है और आप उन्हीं जीवों के सारे आचरण को न, की नकल उतार रहे हैं, तो आपके लिए दंड भी बहुत होगा, यह भी याद रखिए।
हनुमान जी के मंदिर में नारियल चढ़ाए जाते हैं, आप भी सोचते हैं। अभी मैहर की भवानी है, वहाँ लोग क्या जाते हैं मुझे तो नहीं मालूम, लेकिन सुना है वहाँ खून की नली भी बहती है। नली बनाई होगी, इतने जानवर काटे जाते हैं कि चाहे मैहर की विंध्यवासिनी भवानी हो, चाहे कलकत्ते की काली माता हो, चाहे नेपाल की गढ़ी माई हो, लाखों भैंसों को, जानवरों को काट दिया जाता है। उनकी नकल हमारे पास भी है, वहाँ भी नारियल चढ़ाए जाते हैं जो सात्विक लोग होते हैं, हम भी नारियल राज्य को चढ़ा देते हैं। अपना दिल क्यों नहीं देते? आप जब कहते हैं कि पर दिल धनी के जो अंग हैं, दिल के अंग जो धनी सो तो तुम्हारा अर्श लेवे तुम्हारे अर्श की। राज्य के दिल के जो अंग हैं वो तो हम हैं। आप कौन है? राज्य के दिल कौन है? श्यामा जी। और श्यामा जी के अंग कौन है? आप हैं। दवा तो लेते हैं। तो आप परम धाम की प्रेम लक्षण भक्ति का अनुसरण क्यों नहीं करते कि जहां बैठे हैं वही बैठे बैठे अपने दिल में बसा लीजिए। हम सारी प्रवाहियों की नकल उतार लेते हैं जैसी उनकी बंदगी है। ये तो दुनिया में करोड़ों साल से चल रहा है। एक अरब छियानवे करोड़ हो गए, दीवालों में सिर मारते मारते ये दुनिया कर्मकांड से परे नहीं हो सकी। आज भी यदि हम सुंदर साथ वाणी का प्रकाश पाकर चितवनी नहीं करते हैं, अपने दिल में राज्य की शोभा को नहीं बसाते हैं, तो इसमें सबसे अधिक जो क्षति होनी है वो हमारी होनी है। इसलिए आज की चौपाई में राज्य ने क्या कह दिया? देखो रूह के नैनन, आत्मा के चक्षुओं से देखना है। मन का कोई काम नहीं, बुद्धि का काम नहीं, चित्त का काम नहीं, क्योंकि हम पाठ करेंगे किससे? मन बुद्धि से। परिक्रमा करेंगे। मैं भाई किसी को रोक नहीं रहा हूं, आप हजार हजार बार पाठ कीजिए, बच्चों से करवाइए, लेकिन जब आपकी उम्र पंद्रह से ऊपर होने लगती है तो जो सागर श्रृंगार में लिखा है वह कीजिए, क्योंकि समाज की अपनी सोच होती है, उसे बदलने का मुझे अधिकार नहीं, लेकिन जो वाणी कहती है उसको कहने का अधिकार है कि वाणी क्या कह रही है कि रूह के नयनों से देखिए, रूह के नयनों देखिए असल बका के तन। हमारी आत्मा अपने आत्मचक्षुओं को खोलकर राज्य को साक्षात देखे, तब ये जागनी हो सकती है। और क्या करना है? काम हुआ अपनी रूह का, देख देख जाऊं बलिहार। बस एक चौपाई को याद कर लीजिए। अपनी रूह का काम क्या है? काम हुआ अपनी रूह का, देख देख जाऊं बलिहार। आप जप करेंगे किससे करेंगे? मन बुद्धि से। चलें फिरेंगे किससे करेंगे? शरीर और इंद्रियों से। जो शरीर और इंद्रियों से जो होता है मन के संयोग से, उसको क्या कहते हैं? कर्म। जो केवल मन से होता है उसको क्या कहते हैं? उपासना।
शरीर से जो होगा, इंद्रियों से होगा कर्म, इसको जिप्सानी, जिस्मानी और नफसानी, शरीर से और इंद्रियों से कर्म कांड की क्रिया होती है। मन से क्या होता है? उपासना। जैसे आँखें बंद कर लिए, रांची के मेहर सागर का पाठ कर लिए, श्रृंगार का पाठ कर लिए, पच्चीस पक्षों की चर्चनी को याद कर लिया। आप चर्चनी दोहरा रहे हैं तो वो उपासना है, वो चितवनी नहीं है। हौज कोसर कैसा है, मानिक पहाड़ कैसा है, आपने उसको रट्टा लगा रखा है, आप उसको पढ़ते जा रहे हैं। जैसे रात्रि का जो स्वरूप आता है, अधिकतर चर्चनी के विद्वान उसको एक बार दोहरा लेते हैं तो पूरी चर्चनी याद रहती है, तो वो चितवनी नहीं है। आप मेहर सागर का पाठ कर रहे हैं या राज्य का श्रृंगार आपने याद कर लिया, उसको पाठ कर रहे हैं तो ये चितवनी नहीं है, क्योंकि आप कौन कर रहा है? मन और बुद्धि। वाणी कह रही है देखो रूह के नैनन, आत्मा के चक्षुओं से देखिए। ये तो जीव के मन और बुद्धि है। आत्मा के चक्षु कब खुलेंगे? जब शरीर भी स्थिर हो जाए, मन भी स्थिर हो जाए, शोभा में डुबोते डुबोते मन अपनी गति छोड़ दे, चित्त बुद्धि अपनी गति समाप्त कर दे, और क्या हो जाए? जीव शरीर भाव से परे हो जाए, संसार भाव से परे हो जाए, परात्म का श्रृंगार जीव भी कर ले। जीव में ये भाव ही नहीं रहे कि मैं स्त्री हूं कि पुरुष हूं। बहनें अंगना भाव तो पाई हैं, लेकिन उनको लगता है कि मैं अस्सी साल की हूं, कोई सोचती कि मैं दस साल की हूं, ये सब छोड़ दीजिए। सबके अंदर जब भाव आ जाए कि मैं साक्षात श्यामा स्वरूपा हूं, मैं अक्षरातीत की हिला नहीं सकती हूँ और मेरे और उनमें कोई भेद नहीं है। और देखिए, जब आप प्रेम के धरातल पर पहुंचेंगे तो अंगना भाव भी नहीं रहेगा। अंगना भाव तो इसलिए किया कहा जाता है कि हमारे अंदर माधुरी भावना प्रकट हो, क्योंकि पुरुष अहंकार प्रधान होता है, समर्पण भावना नहीं होती। माधुरी भावना आते ही स्वयं को समर्पित करने की भावना आती है। मैं आपको एक दृष्टांत से समझा देता हूं। ऐसे सागर श्रृंगार की चर्चा में लौकिक दृष्टांत देना एक वैसे ही होता है जैसे दही में मक्खी का पड़ जाना, लेकिन क्या करें, इसके बिना गुण रहस्यों को कोई समझ ही नहीं पाता। एक क्षत्रिय संस्कारों में जो व्यक्ति पड़ा हुआ है, उसको कहिए कि किसी के पैर छू ले तो उसको बहुत बुरा लगता है कि मेरी गर्दन नहीं झुक सकती। क्यों? अहंग प्रधान है। और जो एक सेवक है या बहुत मधुर भाव से सेवा करने वाला है, जैसे अब उसी क्षत्रिय की जब पत्नी होती है, वो क्या आशा करता है कि पत्नी मेरी चरण छुए।
पति कभी भी पत्नी के तो चरण थोड़े छू सकता है। हाँ राधा कृष्ण में ज़रूर दिखाया है कि रा, राधा के पैर कौन दबाता है? श्री कृष्ण दबाते हैं। तो प्रेम की भूमिका है। कोई पुरुष यदि किसी ने अपनी पत्नी के चरण दबा दिया, किसी ने देख लिया तो मुँह दिखाने के काबिल नहीं रहेगा। सब लोग उसको ऐसे जलील करेंगे कि सोचेगा कि मैं आत्महत्या कर लूँ, क्योंकि ये पुरुष प्रधान समाज है। माधुरी भावना की बात इसलिए की जाती है, प्रेम लक्षण भक्ति इसलिए कही जाती है कि माधुर्यता के आते ही हृदय समर्पित हो जाएगा, पुरुष भाव में समर्पण हो ही नहीं सकता। इसलिए कहा जाता है कि अंगना भाव। अन्यथा ये मत समझ लीजिए इस संसार की तरह कि परम धाम में केवल राज्य पुरुष है और सभी सखियाँ हैं, ऐसा नहीं है। माफक रूह अल्लाह के कोई मर्द नहीं बराबर, श्यामा जी को मर्द का है। प्रेम किसको कहते हैं? प्रेम वह है जिसमें शरीर नहीं दिखाई दे। यदि आपको शरीर दिखाई देता है तो उसको प्रेम कहते ही नहीं है। ये तो शरीर का आकर्षण हो गया, शरीर का प्रेम हो गया। प्रेम उसको कहते हैं, तभी तो कहा है, ना ही कथने इश्क की और कोई कथियो जिन, इश्क तो आगे चल गया शब्द समाना सुन। इससे जब आपके अंदर प्रेम आएगा तो न स्त्री दिखाई देगी, न पुरुष दिखाई देगा। सुखदेव से पूछिए, क्या उनको स्त्री और पुरुष के भेद का पता था? लेकिन रास की प्रेममयी लीला का वर्णन करने का अधिकार किसको मिला? सुखदेव को मिला। सामान्य व्यक्ति जो किसी स्त्री को स्त्री समझता है, वो रास का वर्णन करने का अधिकारी नहीं है, क्योंकि वो तो विकारों से ग्रसित व्यक्ति है। इसलिए आपको श्यामा जी का श्रृंगार अंगना भाव में इसलिए दर्शाया जाता है। तो आप कह सकते हैं कि मैं अपनी बुद्धि से सोच करके ऐसा कह रहा हूँ। तो मैं ये भी बता दूँ कि यदि पुराण संहिता का आप अवलोकन कीजिए तो श्री कृष्ण राधा को देखते देखते राधा के शरीर वाले हो जाते हैं और राधा श्री कृष्ण को देखते देखते श्री कृष्ण का रूप बन जाती है। श्री कृष्ण ही राधा है, राधा ही श्री कृष्ण है। आप सोचेंगे कि ये तो पुराण संहिता की बात है, मैं वाणी की बात कह देता हूँ। निपट शोभा श्यामा जी की, शोभा श्यामा जी की निपट अति सुंदर अंतर पट खोल देखिए, दो आवत एक नजर। दो आवत एक नजर का अर्थ क्या है? राज्य को देखना है तो वहाँ श्यामा जी भी दिखाई दे सकती हैं और श्यामा जी की तरफ देखेंगे तो वहाँ राज्य भी दिखाई देंगे। वहाँ दा, दाएँ और बाएँ बैठने का चक्कर नहीं है। माया के संसार में होता है कि पत्नी को बेचारी को हमेशा बायां ही बैठाया जाएगा, दायां कभी नहीं बिठाया जाएगा। लेकिन राज्य के अंदर कौन है? श्यामा जी। और श्यामा जी के अंदर क्या है? राज्य। मासूक तुम्हारी अंगना, तुम अंगना के मासूक।
ये हुक्म वाणी क्या कह रही है? मासूक तुम्हारी अंगना, तुम अंगना के मासूक। ये हुक्म इलम दिल किया रू अजू क्यों न हो टुक टुक। जो आशिक है वही मासूक है, जो मासूक है वो आशिक है। आप जीव भाव से राज्य को देखते हैं, इसलिए जब मंदिर में जाते हैं तो कान पकड़ते हैं। सब मुझे भी करना पड़ता है, क्योंकि मैं भी न करूँ तो मंदिरों में मेरा प्रवेश ही वर्जित हो जाए। लेकिन इस दुनिया में आने पर सब नाटक मुझे भी करने पड़ते हैं। लेकिन जब आप सागर श्रृंगार की गहराइयों में डूबेंगे तो लगेगा कि राज्य ने हमें जो प्रेम का मार्ग बताया है, उस प्रेम मार्ग पर चलने की ज़रूरत है। और इस चौपाई का जो चौथा चरण है, वो क्या कह रहा है? काम हुआ अपनी रूह का, देख देख जाऊँ बलिहार। उस शोभा को देखिए, नक से सिख तक मेरे राज्य के होठ कैसे हैं, गाल कैसे हैं, कान कैसे हैं, हृदय कमल कैसा है। जिस जिस अंग को बसाएँगे, वह वह अंग आपको अपने हृदय में दिखता जाएगा और आपको भी लगेगा कि मेरा भी वैसा ही है। राज्य का मुखारबिंद दिखेगा तो आपको लगेगा कि मेरी आत्मा का भी मुखारबिंद ऐसा है। राज्य के चरणों को देखेंगे तो आपको भी लगेगा कि मेरे भी वैसे चरण है। यह अद्वैत का संबंध है, इसलिए राज्य के जिस जिस अंग की शोभा आपको झलक आती जाएगी, आपकी आत्मा परात्म के भाव में है तो आपको परात्म का भी अंग दिखता जाएगा और आपकी आत्मा का वह वह अंग खड़ी, खड़ा होता जाएगा। इसको कहते हैं पुराण स्वरूप हक का आए बैठा मैं दिल तो अंग सभी आत्म के उठ खड़े समिल। इसको कहते हैं आत्मा की जागनी। अब आपके ऊपर है कि केसर की महिमा गाना है या शीशे के पर्दे में उसको देखना है या खाना है या खाने के बाद आनंद में डूब कर मग्न होना है। निर्णय करना आपका काम है, समाज का काम नहीं। मैंने तो वह कह दिया जो वाणी कहती है। हाँ मेरी बात है, समाज के कुछ सुंदर साथ को कड़वी भी लग सकती है। सामाजिक मान्यताओं के विपरीत ये मेरा कथन हो सकता है, किंतु वाणी के विपरीत मैं एक अक्षर भी नहीं बोलूँगा। जागने के लिए आवश्यक है कि सुंदर साथ वाणी के कथन को अक्षरातीत का कथन माने। कोई व्यक्ति पूर्ण नहीं होता, किसी से भी गलती हो सकती है, लेकिन वाणी का कथन राज़ी का कथन है। जिस दिन सुंदर साथ वाणी का चिंतन करेगा, वो जागने के महत्व को समझेगा कि चितवनी हमारा अखंड धन है और इसको पाने का अधिकार हमारा है। मैं आशा करूँगा कि यूट्यूब के माध्यम से ये बात जहाँ भी जा, जा रही हो, सुंदर साथ इसको अंगीकार करेंगे। और बहुत अच्छा लगता है जब सुंदर साथ घुमट जी में जाते हैं, बैठ करके ध्यान करते हैं। राज़ी करें वह दिन भी आए जब सारे सुंदर साथ बैठ करके जहाँ भी हो, पूरे देश में, संसार में कहीं भी हो बैठे हों, अपनी आत्मा के धाम हृदय में अपने प्राणेश्वर को देखें और वाणी के इस कथन को पूरा करें, देख देख जाऊं बलिहार। अपना हृदय अपने प्राणेश्वर को दे दीजिए, वह तो पहले दे चुका है और कह रहा है कि मैंने तो दे दिया है। आप सोचेंगे कहाँ ये बात लिखी है, मासू के मोहे मिलके करी सो दिल दे गुच, कहे तू दे पड़ उत्तर मैं पूछूं तो तुझ। रांची ने अपना दिल श्यामा जी को दिया है, आपको भी दे दिया है। कहते हैं कि एक बार तो मुझे पुकार लो, मैं दस बार तुम्हारे आगे जी जी करने के लिए तैयार हूँ। लेकिन हम तो पुकारते ही नहीं, हम तो शरीयत की माला जपते हैं और उस माला को थोपने का प्रयास करते हैं कि सबको डंडे से कि ये नहीं थोपोगे तो गेट आउट। ये जो गेट आउट शब्द चल गया है ये बहुत ही खतरनाक है। मैं आशा करता हूँ सुंदर साथ वाणी के कथनों को अंगीकार करेगा और अपने आत्मजागने के लक्ष्य को पूरा करेगा।